Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं उत्तरकाशी टनल हादसे के बारे में। उत्तराखंड के उत्तरकाशी में निर्माणाधीन सिलक्यारा टनल में चार दिन से 40 मजदूर फंसे हुए हैं। इन्हें निकालने की हर कोशिश अब तक नाकामयाब रही है। अब नए सिरे से अमेरिकन ऑर्गन मशीन को इंस्टॉल कर रेस्क्यू शुरू किया गया है। हैवी ऑगर मशीन को सेना के हरक्यूलिस विमान से दिल्ली से उत्तराखंड लाया गया है। 25 टन की हैवी ऑगर मशीन प्रति घंटे 5 से 6 मीटर तक ड्रिल करती है। अगर ये काम करती है तो अगले 10 से 15 घंटे में इन्हें रेस्क्यू किया जा सकता है। हालांकि यह अंदर की परिस्थितियों पर भी डिपेंड करता है। अब हम बात करेंगे कि आखिर हुआ क्या है। यहाँ पर हादसा 12 नवंबर की सुबह 4 बजे हुआ था। टनल के एंट्री पॉइंट से 200 मीटर दूर मिट्टी धंस गई थी। मजदूर अंदर फंस गए थे। मलबा 70 मीटर तक फैल गया। ये मजदूर बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, ओडिशा, उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश के हैं। केंद्रीय मंत्री वीके सिंह टनल के अंदर जायजा लेने भी पहुंचे। उन्होंने कहा कि मजदूर टनल के अंदर दो किलोमीटर की खाली जगह में फंसे हुए हैं। इस गैप में रोशनी है और हम खाना पानी भेज रहे हैं। एक नई मशीन काम कर रही है जिसकी पावर और स्पीड पुरानी मशीन से बेहतर है। हमारी कोशिश है कि इस रेस्क्यू ऑपरेशन को दो से तीन दिन में पूरा किया जा सके। अगर हम बात करें कि इस रेस्क्यू में कितने लोग जुटे हैं तो 200 लोगों की टीम 24/7 काम कर रही है। National highway and infrastructure development corporation limited, NDRF, SDRF, ITBP, BRO और नेशनल हाईवे की 200 से ज्यादा लोगों की टीम 24 घंटे रेस्क्यू में जुटी है। इसके अलावा थाईलैंड, नॉर्वे, फिनलैंड सहित कई देशों के एक्सपर्ट से ऑनलाइन सलाह भी ली जा रही है। अगर हम बात करें हादसे से लेके अब तक के क्रम के बारे में, तो 13 नवंबर को सबसे पहले रेस्क्यू टीम ने टनल का मलबा हटाने की कोशिश की थी, लेकिन उसे सफलता नहीं मिली। तब से मजदूरों को पाइप के जरिए लगातार ऑक्सीजन और खाना पानी मुहैया कराया जा रहा है। 14 नवंबर को 35 इंच के डायमीटर का स्टील पाइप मलबे के अंदर डालने की प्रोसेस शुरू हुई। इसके लिए ऑगर ड्रिलिंग मशीन और हाइड्रोलिक जैक की मदद ली गई, मगर सफलता नहीं मिली। 15 नवंबर को टनल के बाहर मजदूरों की पुलिस से झड़प हुई। वे रेस्क्यू ऑपरेशन में देरी से नाराज थे। पीएमओ के हस्तक्षेप के बाद दिल्ली से हैवी ऑगर मशीन मंगवाई गई। एयरफोर्स का हरक्यूलिस विमान इसे लेकर आया। 16 नवंबर को हैवी अमेरिकन ड्रिलिंग मशीन का इंस्टॉलेशन पूरा हुआ। रेस्क्यू ऑपरेशन दोबारा शुरू हुआ। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने रेस्क्यू ऑपरेशन का रिव्यू मीटिंग भी बुलाई। अब हम बात करेंगे कि इतनी हैवी ड्रिलिंग मशीन क्यों लानी पड़ी। 14 नवंबर तक छह बार मलबा धंस चुका है और इसका दायरा 70 मीटर तक फैल चुका है।
पहले जो ड्रिलिंग मशीन लगी थी केवल 45 मीटर तक ही काम कर सकती है, इसलिए बड़ी मशीन लाई गई है। टनल में फंसे सभी लोग 101 प्रतिशत सुरक्षित भी हैं। साढ़े चार किलोमीटर लंबी और 14 मीटर चौड़ी इस टनल के स्टार्टिंग पॉइंट से 200 मीटर तक प्लास्टर किया गया था। उससे आगे कोई प्लास्टर नहीं था, जिसकी वजह से ये हादसा हुआ है। इस बचाव कार्य में थाईलैंड से भी मदद ली जा रही है। टनल में फंसे मजदूरों को निकालने के लिए थाईलैंड के एक्सपर्ट भी मदद कर रहे हैं। 2018 में थाईलैंड में एक जूनियर एसोसिएशन फुटबॉल टीम के 12 मेंबर्स और उनके कोच प्रैक्टिस सेशन के बाद थाईलैंड की गुफा लुआंग नांग नोंग में घूमने गए थे। तभी अचानक तेज बारिश शुरू हो गई और गुफा में बाढ़ आने से बाहर निकलने का रास्ता बंद हो गया था। करीब 18 दिनों तक ये फुटबॉल टीम गुफा के अंदर फंसी रही थी। थाईलैंड के एक्सपर्ट ने उनको सफलतापूर्वक बचा लिया था। ऐसे में टीम उत्तरकाशी घटना में उन्हें सलाह दे रही है। हालांकि थाईलैंड के एक्सपर्ट भारत नहीं आएंगे, वे ऑनलाइन मदद कर रहे हैं। स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट के अनुसार टनल के अंदर झारखंड के 15 मजदूर हैं, वहीं उत्तर प्रदेश के 8, ओडिशा के 5, बिहार के 4, पश्चिम बंगाल के 3, उत्तराखंड के 2, असम के 2 और हिमाचल प्रदेश का एक मजदूर शामिल है। घटना की जांच के लिए एक कमेटी भी बनाई गई है। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने रेस्क्यू ऑपरेशन को लेकर हाई लेवल मीटिंग की थी। धामी ने बताया कि हम रेस्क्यू ऑपरेशन की पल पल की जानकारी ले रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्रालय की ओर से भी घटना की मॉनिटरिंग की जा रही है। उत्तराखंड सरकार ने घटना की जांच के लिए 6 सदस्यीय कमेटी बनाई है और कमेटी ने जांच का कार्य शुरू भी कर दिया है। जिस टनल में ये हादसा हुआ है वो चार धाम प्रोजेक्ट का हिस्सा है। यह टनल चार धाम रोड प्रोजेक्ट के तहत बनाया जा रहा था। आठ सौ तिरपन करोड़ रुपए की लागत से तैयार हो रही है टनल हर मौसम में खुली रहेगी, यानी बर्फबारी के दौरान भी इसमें से लोग आना जाना कर सकेंगे। इसके बनने के बाद उत्तरकाशी से यमुनोत्री धाम के बीच की दूरी 26 किलोमीटर तक कम हो जाएगी। दरअसल सर्दियों में बर्फबारी के दौरान राड़ी टाप क्षेत्र में यमुनोत्री हाईवे बंद हो जाता है, जिससे यमुना घाटी के 3 तहसील मुख्यालयों बड़कोट, पुरोला और मोरी का जिला मुख्यालय उत्तरकाशी से संपर्क कट जाता है। चार धाम यात्रा को सुगम बनाने और राड़ी टाप में बर्फबारी की समस्या से निजात दिलाने के लिए यहाँ ऑल वेदर रोड परियोजना के तहत डबल लेन सुरंग बनाने की योजना बनी। इसके साथ ही आज का हमारा ये विषय यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.